ठीक है। चलिए साथियों, मैं आज आपको एक लोकेशन विज़िट करा रहा हूँ। बहुत खूबसूरत लोकेशन है। ये लोकेशन है Mussoorie से जब आप kempty fall पहुँचते हैं। kempty fall एक मशहूर जगह है Mussoorie में, अगर आप Mussoorie पहुँचे होंगे, कभी Mussoorie आए होंगे तो वहाँ से मात्र पाँच छः किलोमीटर विकास नगर सड़क के ऊपर ये लोकेशन है। और ये एक पाँच, साढ़े पाँच बीघे का आप इसे रिजॉर्ट भी बोल सकते हैं, आप इसको आ, एक ashram भी बोल सकते हैं। ये एक उस जगह का एक छोटा सा हिस्सा है जो मैं अभी आपको और भी ज़्यादा विज़िट कराऊंगा। ये आप देखेंगे सामने पूरा एक भव्य भवन बना हुआ है जिसके अंदर सारी फैसिलिटी यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अंदर अगर आप देखेंगे और आसपास की लोकेशन से अगर आप देखेंगे तो चारों तरफ से ये पहाड़ों से घिरी हुई लोकेशन है। बहुत ही शानदार, बहुत ही खूबसूरत ये पूरा व्यू है यहाँ का। बहुत खूबसूरत व्यू है यहाँ का चारों तरफ का, जो आप देख रहे होंगे। मैं अभी आपको अंदर से भी थोड़ा विज़िट कराता हूँ। अब हम अंदर चलते हैं। जब आप अंदर आते हैं तो यहाँ पर ये बैठने की, बाहर विज़िटर के लिए बैठने की यहाँ पर इंतज़ाम किया गया है। उसके बाद जब आप अंदर आते हैं, बहुत अच्छा काम हुआ है इसके ऊपर। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो पूरा <clears throat> बहुत अच्छी लकड़ी का यहाँ पे फिनिशिंग के साथ काम किया गया है। और अच्छे से इसकी सारी की सारी जो भी आप देख रहे हैं, चाहे ये इधर ड्राइंग, आपका डाइनिंग टेबल्स वगैरह का सेटअप, किचन का सेटअप दिया गया है इसके अंदर। और यहाँ पर सिटिंग का भी सेटअप किया गया है पूरा। ड्राइंग रूम ये बनाया गया है। इसके अंदर दो, एक बेडरूम ये है, बड़े साइज़ का बेडरूम है ये, आप देखेंगे फुल फिनिशिंग। और बाहर से अगर आप व्यू देखेंगे यहाँ का भी, तो ये बाहर भी बहुत अच्छे से इसका व्यू आपको बाहर से भी मिलता है। पूरा पहाड़ से हवा बहुत अच्छी अंदर आती है। मैं आपको इसका दूसरा बेडरूम और पूरा ऊपर तक आप देखेंगे ये पूरा लकड़ी का बहुत अच्छा काम यहाँ पर किया गया है। फर्नीचर बहुत अच्छी क्वालिटी के फर्नीचर इन्होंने लगाए हुए हैं यहाँ पर। एक
बहुत बढ़िया है खुला स्पेस है।
ये लैट्रिन बाथरूम है, आप देखेंगे तो
भीड़ भाड़ नहीं है।
पीछे वाले लैंड है फॉरेस्ट लैंड है इसमें तो कुछ नहीं बनेगा।
ये सब लेटरिन बाथरूम यहाँ पर बनाए हुए हैं।
हाँ ये सारे कोने में थोड़ी जगह ही है थोड़ी जो पीछे वाले है वो फॉरेस्ट लैंड है।
और एक बेड बेडरूम ये आई थिंक बंद है। ये भी सेम ही है, ये भी सेम ही है ना, ये वाला बेडरूम भी सेम ही है।
हाँ जी। सेम है सेम बोलूँ? सेम है।
और ये बहुत बड़ा ड्राइंग रूम है, आप देखें। और बाहर काफ़ी बड़ा एरिया है। चलिए इधर बाहर देख लेते हैं,
चलो बाहर बैठने की जगह है।
क्योंकि ये पूरा एक रिजॉर्ट आश्रम है। ये एक्चुअली ये आश्रम बनाया गया था, एक महात्मा जी हैं उनके द्वारा ये आश्रम बनाया गया है। यहाँ पर उनके ये बिल्कुल पर्सनल उनके प्रवचन वगैरह यहाँ पे हुआ करते थे।
पर्सनल है अपने उसके।
और यहाँ पर आप एज ए एक रिजॉर्ट की तरह भी इसको ट्रीट कर सकते हैं और इसे एक आश्रम की तरह भी और पर्सनल इंडिविजुअल, ठीक।
ये फॉरेस्ट की लैंड है इसमें कभी कुछ नहीं बनेगा इसमें।
और आप ऊपर देखेंगे ये सब फॉरेस्ट की लैंड है, जो इसके ऊपर कभी भी कुछ नहीं बनेगा, ना यहाँ कभी भी कंस्ट्रक्शन होने वाली है ऊपर की तरफ।
जी। ऐसे भी चले?
हाँ ठीक है, आइए इधर से हम थोड़ा सा आपको दिखाते हुए चलते हैं।
ऐसे ही नीचे आ जाए। पानी हमारी अपनी लैंड है स्रोत से जुड़ी हुई है पानी चौबीस घंटे चलता रहता है।
पानी जैसे बता रहे हैं भाई साहब, पानी की फैसिलिटी 24 घंटे है यहाँ पर, किसी प्रकार की कोई समस्या पानी को लेकर नहीं है।
हाँ। वो हमारी अपनी लैंड है स्रोत से ना।
एक रास्ता ये दिया गया है ऊपर की तरफ, जो ऊपर जाके देख सकते हैं एक बार।
हाँ हाँ चलो।
थोड़ा सा मैं ऊपर से भी दिखा देता हूँ इसको, प्रॉपर्टी को आपको। ये देखिए काफ़ी बड़ी छत है ये इस हॉल की, बहुत बड़ी छत है और पूरी तरह से कवर है और बहुत ही शानदार व्यू है, मतलब लाजवाब जगह है, रहने लायक ऐसी जगह जहाँ पर आप मन को शांति आपको मिल सकती है और बहुत अच्छा आपको फील होगा यहाँ पे आने के बाद। बहुत अच्छी ऑक्सीजन लेवल बहुत अच्छा है, मतलब ऑटोमेटिकली व्यक्ति की अगर इस जगह वो रहता है तो 10-15 साल तो उम्र उसकी
ये चार पाँच साल में झील बन जाएगी। ये वाले आगे डैम बन रहा है इसके आगे ना।
ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है।
ये लखवार वार डैम बनेगा इसके आगे। तो ये सारा पानी भर जाएगा ये रोड नीचे पानी में चली जाएगी नीचे वाली।
ओके ओके। अब ये बता रहे हैं सर, जो यहाँ पे केयर टेकर हैं वो बता रहे हैं कि यहाँ पर झील भी बनने वाली है, यानी कि इसकी खूबसूरती और च-, दो गुना बढ़ जाएगी। चलिए अब हम इस लैंड से नीचे की तरफ हम मूव कर रहे हैं।
हाँ दूसरा स्टेप है ये।
दूसरी तरफ ये दूसरे, ये अभी हम ऊपर थे, सबसे ऊपर से लैंड का जो सबसे ऊपर वाला एरिया है, उसके बाद हम नीचे उतर रहे हैं इसमें।
ये एक हॉल है मेडिटेशन हॉल की तरह ना ये वाला।
अच्छा ये भी एक हॉल है, यहाँ पर भी एक मेडिटेशंस वगैरह आप समझ सकते हैं कि जिस तरह ध्यान करने का ध्यान कक्ष बोल सकते हैं, ध्यान केंद्र बोल सकते हैं इसे आप।
जी। हम्म। जी जी। जी जी जी।
और इधर ये बागीचा लगा हुआ है जिसमें आम के पेड़ लगे हैं और भी अन्य प्रकार के पेड़ इसमें लगाए गए हैं, लीची के, आम के।
आम के लीची के।
बहुत खूबसूरत तरह से इसे डेवलप किया गया है।
ये सर्वेंट रूम है।
और ये एक सर्वेंट रूम है, टॉयलेट वगैरह इसके साथ ही है और ये सर्वेंट रूम है।
इसका टॉयलेट उसका साथ ही है।
और इसमें अभी ताला है, नहीं तो इसे खोल के दिखा देते हैं आपको।
बाकी जैसे डेवलप करना तो रूम तो जितने मर्ज़ी इसमें बना लो सारी लैंड खाली ही पड़ी है वैसे तो।
जी जी बिल्कुल। और अगर आप करना चाहें, बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं जो यहाँ केयर टेकर हैं कि भाई आप यहाँ पे इस पूरी इस पूरी एक बीस रूम आप इधर एक लंबे के अगर जिसे डेवलप करना है इसे तो बीस रूम इधर भी बना सकता है।
इसे एक लाइन में बनाओ पूरे रूम बीस रूम बनाओ ऊपर बीस नीचे।
ये जिसमें बागीचे हैं इसके अंदर भी वो डेवलप कर सकता है, इस लैंड के अंदर भी। बहुत जगह, बहुत स्पेस यहाँ पर खाली है जिसका आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं।
जो टेंट बने टेंट हटाओ छह टेंट है वहाँ आठ रूम बनते बड़े बड़े उसके ऊपर बनाओ डबल स्टोरी रूम।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अब हम आगे की तरफ मूव कर, अभी यहाँ से हम नीचे की तरफ मूव करेंगे। अभी हम सेकंड से अब लास्ट वाले फर्स्ट फ्लोर के ऊपर आ रहे हैं इसके। बहुत अच्छे से, बहुत अच्छा पैसा लगाया हुआ है मालिक ने इसके अंदर।
पूरी रोड नहीं पूरी रोड बनी है पुस्ते बड़े बड़े देखो ना पुस्ते दिखाओ कितने बड़े पुस्ते।
सड़कें बहुत ज़्यादा चौड़ी हैं, आराम से दो गाड़ियाँ यहाँ से पास कर सकते हैं।
हाँ दो गाड़ी आ सकती इसमें।
आप सड़कें देखिए कितनी ज़्यादा चौड़ी हैं, कंफर्ट कितना ज़्यादा है। और ये मेन रोड आप देख रहे होंगे, ये सामने से ये Mussoorie से जो आ रही है, kempty fall से जो रास्ता आ रहा है, ये वो है सीधा। और हम इस सड़क से नीचे उतर रहे हैं। ये अपनी प्रॉपर्टी में ये बच्चों के लिए ये थोड़े झूले वगैरह यहाँ लगाए हुए हैं, बैठने की व्यवस्था की गई है इसके अंदर।
जी।
अब यहाँ पर <clears throat> बहुत अच्छे से यहाँ पर भी डेवलप किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे ये <clears throat> टेंट लगाए गए हैं, करीब छः टेंट यहाँ पर, जिसमें लेटरिन बाथरूम सब अटैच है।
छह टेंट है। लैट्रिन बाथरूम अटैच। अंदर दिखा दो।
मैं थोड़ा सा आपको विजिट करवाता हूँ अंदर से। ये सामने से आप देखेंगे ये पूरे छः टेंट हैं यहाँ से, और सामने का व्यू आप देख ही सकते हैं। ये सामने का व्यू हो गया, फूलों से फूल बगीचे, फूल पत्ती बहुत अच्छे से उगाया गया है। मैं थोड़ा अंदर का भी आपको इस टेंट के अंदर किस तरह से किया हुआ है वो भी दिखाता हूँ।
ये सब बेड की व्यवस्था, एक डबल बेड है, एक सिंगल बेड है, एक इधर बेड दिया गया है। और काफ़ी बड़े स्पेस के अंदर ये टेंट है। आराम से यहाँ पर दो तीन लोग आराम से स्टे कर सकते हैं। और यहाँ पर ये लेटरिन बाथरूम भी अटैच किया गया है इस टेंट के अंदर। ये आप देखिए, इसी प्रकार से यहाँ पर टोटल छः टेंट है ये सब।
आप रूम बनाओ इसको हटा के जितने मर्ज़ी डबल स्टोरी करके।
अगर आपको ये टेंट नहीं चाहिए, अगर आप पक्के कमरे बनाना चाहते हैं तो आप उसको भी बना सकते हैं।
हाँ बढ़िया डबल स्टोरी रूम बनाओ इसमें।
ये तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप क्या करना चाहते हैं इसमें। ऐसे ही रखना चाहते हैं तो भी ये भी कामयाब है यहाँ पर। इसके बाद जितने यहाँ पर लोग रुकते हैं, गेस्ट रुकते हैं या कोई भी रुकता है, उसके लिए यहाँ पर एक किचन प्लस रेस्टोरेंट आप बोल सकते हैं, वो भी डेवलप किया गया है यहाँ पे।
कॉमन किचन है।
हम उसमें चल रहे हैं अभी सीधे। यहाँ पर आप आ जाते हैं, ये इसमें चार पांच टेबल लगी हुई हैं। यहाँ पर आप आराम से बैठकर अपनी पसंद का खाना भी बनवा सकते हैं। सामने किचन है और ये टीवी लगा हुआ है। ये पूरी किचन है सर यहाँ पे। एक एक चीज़ बहुत अच्छे से डिज़ाइन की गई है। मतलब अगर आप क्वालिटी देखेंगे, फर्नीचर की क्वालिटी देखेंगे, ऊपर की बनाने की, इसकी सबकी क्वालिटी बहुत अच्छी बनाया गया है और बहुत अच्छे से इसे डेवलप किया गया है।
यहाँ से भी दिखाई देगा ऊपर
अब हम यहाँ से ये बिल्कुल इसके सामने से भी एक पार्क बनाया हुआ है नीचे की तरफ और थोड़ा एक टेरिस जिससे आपको जो व्यू है
ये नीचे रूम है, एक रूम है लेटरिन बाथरूम के साथ है।
यहाँ से हम नीचे उतरते हैं और यहाँ से एक सामने सिटिंग के लिए एक बहुत अच्छे से यहाँ पे भी डेवलप किया गया है।
ये ड्राइवर ड्राइवर के बैठने के लिए बनाया था ड्राइवर आएँगे उसके वहाँ बैठे।
जी, ड्राइवर वगैरह के यहाँ पे रुकने के लिए जैसे लोग आते हैं, क्योंकि आप ये देख, ये आप सड़क देख रहे होंगे, ये सीधी Mussoorie से आ रही है सड़क और Mussoorie से kempty fall से पाँच किलोमीटर पर ये रिजॉर्ट ashram है।
वो अपना बीड़ी सिगरेट पिए तो इधर बाहर
ठीक, उनके रुकने के लिए, ड्राइवर्स के सामान लगेज के लिए यहाँ पर ये दिया गया है। और ये सामने का व्यू हो गया हमारा।
दिखा दो पानी जमुना जी चल रही सामने।
और ये सामने आप देखेंगे, ये जमुना जी हैं सामने।
यमुनोत्री हाईवे।
ये यमुनोत्री हाईवे है, सीधा यमुनोत्री जा रहा है ये रास्ता। यमुनोत्री यहाँ से 120 किलोमीटर्स की डिस्टेंस पर है, 120 किलोमीटर यमुनोत्री है यहाँ से। बहुत ही शानदार लोकेशन है, बेहतरीन लोकेशन है। एक ऐसी लोकेशन है जहाँ पर आप एक अच्छा खासा अपना एक अच्छा रिजॉर्ट और ज़्यादा से डेवलप करके यहाँ पर काफ़ी अच्छे से इसको कर सकते हैं। बाकी और भी आपको जो जानकारी लेनी होगी वो आप हमसे ले सकते हैं। उसके लिए आपको एक बार हमारे फ़ोन नंबर मैं इसमें आपको दे रहा हूँ, seven four one seven eight three double six double zero. Ravi Birla मेरा नाम है। मैं एक बार दोबारा आपको बोल देता हूँ, seven four one seven eight three double six double zero. इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए और इस प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग जो भी आपको और जानकारी लेनी हो आप मेरे से ले सकते हैं। धन्यवाद। Thank you so much.